इसी प्रकार अन्य प्रशंगों को स्रवन करने के लिए माराज स्री के एक मात्र अधिकृत ओफिस्यल यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आईकोन को अवस्य दबा दे जाग्रित अवस्था में तो देखे ही नहीं स्वाप्न में भी परदोश का दर्शन न करें तो बड़ा कठीन है गुण तो लोगों को दिखते नहीं स्वाप्न सब जगह कमी दिखती है आठवे भगती है दोश दर्शन न करें कदाचित किसी में दोश दिखे भी तो उसी से कहें क्यों ठीक उसी को होना है भौपूले के उसको परचारित न करें राजा की सिर में दोदो सिंग किन कहा किन कहा तो बंबई हजाम कहा ऐसा परचारित न करें किसी के दोश को देख भी लिया तो समा लोचना अत्मक वेभार साधते हुए भीया इसको थोड़ा ठीक कर लो आलोचना न हो समा लोचना हो आलोचना में हमारी जलन होती है आलोचना में हमारी इरश्या होती है जब हम किसी से दंद बनाते हैं तो हम निंदा करते हैं उसकी कमिया गौण हो जाती है हमारे लिए अच्छाई गौण हो जाती है कमिया प्रतक्ष हो जाती है आठवी भक्ती है निंदा न करें क्यों दोशदर्शन होगा निंदा हो अपने भी अशान्त हों दूसरों को भी करें न करें आठवी भक्ती सिद्ध नमी बड़ी प्यारी है नवम सरल किसके साथ सवसन चल ही चल रहीत होकर सब के साथ सरलता से विवहार करें जीवन में सरलता ही आजाए तो क्रपा अपने आप चल के आते हैं बड़ी लंबी आत्रा है इसको प्राप्ट करने के नमम सरल भजन करने से होता है स्मरन से सुमरन से सरलता आती है सेवा से सरलता आती है तब से हम आता है जैसे जैसे भजन पकेगा वैसे वैसे सरलता आती जाए आप मिलेंगे मापुरुषों से जब मिलेंगे आप हाँ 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 कैसी सहाज सरलता है नर्शनीर दर्शनीर कुर्दे बगवान कह रहे थे हैं कि हम किसी को चेताते नहीं जद को चेताना हो चेताओ नहीं चेतानों तो बांड़ हम अपनी आनंद में हम भज रहे हैं हम बगन हैं चेतना है चेतो न चेतना बहुँ नवम सरल कैसा माधुरिय है कैसी सहजता शवरियम भगवान को जब पाउं पधराकर पाउं पखारकर और पधराती हैं आसन पे तो पूछती है प्रभू क्या सेवा करूं भगवान ने कहा में भूख लगी है कुछ खिला दीजिए कंद मोल फल सुरस अति दिये राम कहुआन प्रेम सहित प्रभू पाए बारं बार बकान हाथ जोड़कर पूछती हैं प्रभू आपकी अस्तुती कैसे करूं अस्तुती मने प्रशंसा आपकी प्रशंसा मैं कैसे करूं मैं तो अधम जाती हूँ मन्द मती हूँ जड मती हूँ अधम ते अधम अधम अती नारी इतिन महु मैं मती मन्द अधारी सरलता क्या है हमारे बारे में आप जो नहीं जानते हूँ महीं बता देता हूँ ये पकड़ो सामान जीव दोश को छिपा कर अपने गुण बखान करता है यह सरलता नहीं है यह विरलता सरलता जो है सोहे साथ और देखे दोश छिपता नहीं है जिस प्रकार खुशी नहीं छिपती है प्रसन्नता मुकपर उपस्तित हो जाए पान खालें आप कितनों वोट्स चबाएंगे लाली जाएगी नहीं और बढ़ती जाएगी पित का ड़कार आ गया आप कितों मोह बंद करेंगे मुह तो बनेगा ही बनेगा पान पीत खासी खुशी खासी अरे सा भगवान न करे आवए छिपय छिपावत नाए परमात्मा जिस पर करपा करेंगे भजन के प्रभाव से सेवा के प्रभाव से स्मरण के प्रभाव से जीव में सरलता स्नई है उतरती है एक दिन का काम नहीं कि हां कोई कुछ दिन के लिए नाटक कर ले तो कोई बात संभव है परहंतु जीव में भगत में भजन के प्रभाव से ही सरल ताएगी तब सब के साथ सहजा वस्ता उपस्तित हो जाएगी नवम सरल सब सन छल ही नम मम भरोज यहर शर्दी नवम वे कव जिन के हो नार पुरुष सचराचर प्रभु कहते हैं शबरी जी नव में से एक भी जिसके अंदर उतर जाएगी वो इस्तरी हो आपुरुष चार वर्णों में किसी वर्ण का हो वो मुझे अतिसाय प्री है नम महु वेकव अब हम तलाश करें हम धूने हम निकालें कि हमारे में इन नव में से कौन सी भगती है क्यों कि रामा भगती है मैंने वोर्ड बस जाके रामा भगती है मन योजर बस जाके ना मा भगती मन योजर बस जाके दुखे लेवले न सपने हुतारे दुखे लेवले न सपने हुतारे जतोर शिरो मानित्यी जगमाई जतोर शिरो मानित्यी जगमाई जे मानिलागे तुझा तुझा तना करागी जे मानिलागे तुझा तना करागी जे मानिलागे तुझा तना करागी नव में से एक भी भक्ती हमारे हिरदय में अवतरित हो व्यवहार में अवतरित हो चिंता, दुख, कलेश, अशान्ती साप से मुप्ति प्राप्त और यह नहीं है तो सब विमारी गिरे रहे हैं संसार की सव विमारियों की चिकतसा है भगवत भक्ती आनंद ही आनंद आनंद ही आनंद, परमानंद देखिए, भगत जी का परिवार सुनेंगे कलाब, क्या परिवार है भावा का बोले भावा का परिवार, भगत परिवार क्या है भगत परिवार? क्योंकि सब लोग भगवान के नाम का चप करते हैं नाम प्रभाव जान शिवनेको, काल पूट भल दीन अमीको महिमा जास, जान गनराव, प्रथम पूजियत नाम प्रभाव सहस नाम समसुन शिवबानी, जप जेई, पियसंग भवानी और कारतिक स्वामी के लिए लिखा है, जर जग जान सनमुख जन्म कर्म प्रताप पुर्शारत महा जनमते चले गए भजन लेकर दक्षण में, वहां मुर्गन स्वामी नाम है गुलिकारतिके या भगवान की देवों तो भगती मणी पर हम लोगों ने थोड़ा स्मरण किया इसी प्रकार अन्य प्रशंगों को स्रवन करने के लिए महाराज स्री के एक मात्र अधिकृत ओफिस्यल यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकोन को अवस्य दबा दें